Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल पे आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम राजनीतिक दल से जुड़े 20 अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न की जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के फॉर्म में हम आज के लेक्चर में सॉल्व करेंगे। तो शुरू करते हैं आज के लेक्चर के अंदर। तो राजनीतिक दल की जो भारत की जो अलग-अलग नेशनल पार्टीज है कि बीजेपी, कांग्रेस वगैरह, तो उसके रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है वो हम आज के ये लेक्चर में सॉल्व करते कि जो बहुत सारी अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है। तो be updated with the GK knowledge. For that subscribe the channel and press on the bell icon and never miss any video of PHARMAROCKS. तो शुरू करते हैं आज के लेक्चर में और सॉल्व करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन नंबर वन कि प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया गया था। ऑप्शन है सात, बारह, फोर्टीन और ट्वेंटी वन। कि यहाँ पे बात है कि जो प्रथम लोकसभा चुनाव जो हुए उस वक्त कितने राष्ट्रीय दलों को, अ, कितने जो राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल का, अ, दर्जा प्रदान किया गया था। कि जो फर्स्ट लोकसभा चुनाव हुए हमारे उस वक्त कितनी पार्टीज ऐसी थी कि जिनको नेशनल पार्टी, राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया गया था। उसका सही आंसर है option number C fourteen. Option number C fourteen के टोटल फोर्टीन जितनी पार्टीज को, अ, राष्ट्रीय पार्टी, राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया गया था। आगे चलते करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। भारत में एक राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए किसी दल को कम से कम कितने मत प्राप्त करने चाहिए? ऑप्शन वन है टेन परसेंट वैध मत चार अथवा अधिक राज्यों में, फोर परसेंट वैध मत चार अथवा अधिक राज्यों में, ऑप्शन सी पंद्रह परसेंट से भी ज़्यादा मत दो राज्यों में, एंड ऑप्शन डी ट्वेंटी फाइव परसेंट वैध मत एक राज्य में। तो भारत में एक राष्ट्रीय दल की जो नेशनल पार्टी बनने के लिए, राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए किसी भी दल को, किसी भी पार्टी को कम से कम कितने मत प्राप्त करने चाहिए, कि मिनिमम कितने वोट आपको मिलने चाहिए परसेंटेज के अकॉर्डिंग टू, तो उसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी कि फोर परसेंट वैध मत चार अथवा अधिक राज्यों में।
चार से अधिक, फोर परसेंट तो है ही, बट चार अथवा अधिक राज्यों में, चार मिनिमम और चार से ज़्यादा राज्यों में आपको वैध मत मिलने चाहिए फोर परसेंट जितने, तभी आप, तभी किसी भी पार्टी जो है वो राजनैतिक दल में या फिर राष्ट्रीय दल, राजनीतिक दल जो है कोई भी पार्टी, वो राष्ट्रीय दल की जो इंग्लिश में हम कहते हैं उसको नेशनल पार्टी, नेशनल पार्टी कि चार से ज़्यादा राज्यों में उनको फोर परसेंट से भी ज़्यादा वैध मत जब मिलते हैं तब वो राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त कर लेता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत में दलीय व्यवस्था किस प्रकार की है? एक दलीय, द्विदलीय, बहुदलीय और उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो भारत में दलीय व्यवस्था किस प्रकार की है? एक दलीय है, द्विदलीय है, बहुदलीय है या ऊपर में से कोई भी नहीं। तो उसका सही आंसर है बहुदलीय। कि भारत में दलीय व्यवस्था किस प्रकार के, तो बहुदलीय प्रकार की दलीय व्यवस्था है राजनैतिक पार्टियों के अंदर। किसी राजनैतिक दल को राष्ट्रीय दल अथवा प्रादेशिक दल के रूप में मान्यता कौन देता है? तो उसके ऑप्शंस है राष्ट्रपति, विधि मंत्री, निर्वाचन आयोग और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है निर्वाचन आयोग। कि जो भारत का निर्वाचन आयोग है वो किसी भी राजनैतिक दल को राष्ट्रीय दल अथवा प्रादेशिक दल के रूप में मान्यता प्राप्त करवाता है, तो वो है निर्वाचन आयोग। तो मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन ये आपके लिए कि जो निर्वाचन दल, सॉरी निर्वाचन आयोग जो है वो किसी भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल अथवा प्रादेशिक दल के रूप में मान्यता प्राप्त करवाता है। Question number five, Telugu Desam party की जिसको हम कहते हैं शॉर्ट में टीडीपी, तो पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? हाथी, साइकिल, शेर या फिर दो पत्तियां? तो उसका सही आंसर है साइकिल। तो तेलुगु देशम पार्टी, तेलुगु देशम पार्टी का जो लेटेस्ट चुनाव चिन्ह जो आप देखें तो वो है साइकिल। क्या आप ऑफिशियल टीडीपी की वेबसाइट पे जाके भी आप चेक कर सकते हैं, तो ये वाला आपको उनका ऑफिशियल वेबसाइट ऊपर लोगो भी देखने को मिलेगा, एज वेल एज ये उनका चुनाव चिन्ह है कि जो इलेक्शन के लिए उनका मेन सिंबल है TDP, Telugu Desam party.
वह भारतीय राजनीतिक दल कौन सा है जिसकी स्थापना नासकंद में हुई थी? ऑप्शन दिए हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, किसान तथा मजदूर पार्टी, गदन पार्टी और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी। तो क्वेश्चन ये है कि वह कौन सा ऐसा राजनीतिक दल है जिसकी स्थापना नासकंद में हुई थी? तो उसका सही आंसर है भारतीय communist party, communist party of India. तो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ये उसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर छः में। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से किसकी स्थापना बी आर आम्बेडकर द्वारा गई थी? तो स्वराज पार्टी, समाज समता पार्टी, अखिल भारतीय अनुसूचित जाति परिषद या फिर स्वतंत्र श्रमिक दल। तो क्वेश्चन ये है कि श्री बाबा साहेब आम्बेडकर द्वारा कौन सी किसकी स्थापना की गई थी कि जो नीचे हमें ऑप्शन में दिए हैं? तो उसका सही आंसर है स्वतंत्र श्रमिक दल। स्वतंत्र श्रमिक दल की जो स्थापना है वो श्री बी आर आम्बेडकर द्वारा की गई थी। राजनैतिक दल निम्नलिखित में से किसके के लिए जरूरी है? सैनिक शासन के लिए, तानाशाही के लिए, लोकतंत्र के लिए या फिर उपयुक्त में से किसी के लिए नहीं। तो राजनैतिक दल कि जो हम कहते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज, तो किसके लिए जरूरी है? तो उसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लोकतंत्र के लिए। कि जो हमारे देश में जो लोकतंत्र है तो मेन राजनैतिक दल स्पेशली जरूरी है लोकतंत्र के लिए। किस राजनैतिक दल की स्थापना स्वतंत्रता से पूर्व हुई? जनसंघ, स्वतंत्र पार्टी, भारतीय साम्यवादी दल या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो स्वतंत्रता से भी पहले कौन सी ऐसी पार्टी थी कि जिसकी स्थापना हो चुकी थी? तो वो है भारतीय साम्यवादी दल। कि भारतीय साम्यवादी दल की जो स्थापना हमारी स्वतंत्रता से भी पूर्व हुई। तो ये आपको खास याद रखना है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन आपके लिए ये बन सकता है। Question number ten, Bharatiya Janata party का चुनाव चिन्ह क्या है? हाथ का पंजा, कमल, चक्र या फिर चक्र के अंदर हलधर। तो भारतीय जनता पार्टी की जिसको हम कहते हैं बीजेपी, तो ये तो अब काफ़ी फेमस हुए पार्टी हमारे भारत के अंदर, जिसके कारण सभी को इसका आंसर पता ही होगा कि कमल, कि बीजेपी का जो चुनाव चिन्ह है कमल। निम्नलिखित चुनाव चिन्हों में से कौन सा चुनाव आयोग द्वारा लोकसभा, विधानसभा चुनावों में एक से अधिक राजनीतिक दलों के लिए आरक्षित है? तो क्वेश्चन ये है कि ऐसा कौन सा चुनाव चिन्ह है कि जिसको आरक्षित कर दिया गया है, मतलब कि रिजर्व है। तो हाथ का पंजा, कमल, चक्र या फिर हाथी। तो इसका सही आंसर है कमल। तो कमल का चिन्ह चुनाव आयोग द्वारा लोकसभा, विधानसभा चुनावों में एक से अधिक राजनीतिक दलों के लिए आरक्षित है। तो कमल का चिन्ह कि जो आरक्षित किया गया है हमारे चुनाव आयोग द्वारा, कि जो हमारा चुनाव आयोग है उसके द्वारा ये चिन्ह जो है वो किया गया है रिजर्व, कि जिसको हम कहते हैं आरक्षित। भारत में साम्यवाद आधारित दल कौन सा है? सीपीआई, आईएसपी, कांग्रेस या फिर बीएसपी? तो उसका सही आंसर है सीपीआई। सीपीआई मतलब कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, कि सीपीआई कि ये उनका मेन ऑफिशियल लोगो है। तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ जो इंडिया है वो भारत में साम्यवाद आधारित दल है। कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या है? कमल, चक्र, पंजा या फिर मसाल। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये सभी के लिए, आंसर है उसका पंजा। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, भारत में दलीय पद्धति की एक विशेषता है। द्विदलीय पद्धति, बहुदलीय पद्धति, सांप्रदायिक दलों का अभाव या फिर क्षेत्रीय दलों का अभाव। तो उसका सही आंसर है बहुदलीय पद्धति। तो आगे भी हमने देखा था कि भारत में दलीय पद्धति किस टाइप की है, तो बहुदलीय पद्धति है और यही उसकी एक विशेषता है। दल विहीन लोकतंत्र के पक्ष में कौन था? जयप्रकाश नारायण, भूपेंद्र नाथ दत्त, एम एन राय या फिर जवाहरलाल नेहरू। तो उसका सही आंसर है जयप्रकाश नारायण की जो दल विहीन लोकतंत्र के पक्ष में थे। तो जयप्रकाश नारायण काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए कि जयप्रकाश नारायण जो थे वो दल विहीन लोकतंत्र के पक्ष में थे।
निम्नलिखित में से कौन सा एक क्षेत्रीय दल है? कांग्रेस, भाजपा, अकाली दल या फिर जनता दल? तो उसका सही आंसर है अकाली दल। तो अकाली दल की जो क्षेत्रीय दल है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि कौन से क्षेत्र का है। तो शिरोमणि अकाली दल जो कहा जाता है, शिरोमणि अकाली दल पंजाबी, पंजाब भारत का एक प्रमुख क्षेत्रीय राजनीतिक दल है। प्रकाश सिंह बादल के नेतृत्व, सुखबीर सिंह बादल इसके वर्तमान अध्यक्ष है। विश्व में सिखों को राजनीतिक आवाज देना इस दल का प्रमुख लक्ष्य है। और तराजू उसका चुनाव चिन्ह है, तो ये चुनाव चिन्ह भी याद रखो। एंड कौन से एरिया का, तो पंजाब, वो आपको याद रखना है। अकाली दल पंजाब। भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? 1908, 1903, 1906 और 1905। तो उसका आंसर है 1906 के अंदर की मुस्लिम लीग। मुस्लिम लीग की स्थापना भारत में हुई 1906 के अंदर। तो ये खास आपको याद रखना है रिगार्डिंग द मुस्लिम लीग। किस राजनीतिक दल का चुनाव चिन्ह उन्नीस सौ बानवे के आम चुनाव से अब तक अपरिवर्तित रहा है? सीपीआई, सीपीएम, बीजेपी या फिर एसपी? तो किस राजनीतिक दल का दल चुनाव चिन्ह उन्नीस सौ बानवे के आम चुनाव से अब तक अपरिवर्तित रहा है? तो उसका सही आंसर है सीपीआई, की जो हमने देखा अभी CPI, communist party of India, उनका जो ये चुनाव चिन्ह है वो उन्नीस सौ बावन के आम चुनाव से अब तक अपरिवर्तित रहा है। क्वेश्चन नंबर 19, भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा राजनीतिक दलों में से किसे राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता नहीं दी गई है? यहाँ पे खास ध्यान रखना, मान्यता दी गई है या मान्यता नहीं दी गई, ये खास आपको ध्यान रखना होता है कि जब इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो मान्यता नहीं दी गई तो ऑप्शंस दिए हैं Nationalist Congress Party, Bahujan Samaj Party, Communist Party of India या फिर समाजवादी पार्टी। तो उसका सही आंसर है समाजवादी पार्टी। तो समाजवादी पार्टी को निर्वाचन आयोग द्वारा राजनीतिक दलों में से जो हमारी समाजवादी पार्टी है उसको राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता नहीं दी गई।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन सा दल संसदीय सरकार का एक अनिवार्य घटक है? एक दुसंदिग्ध संविधान, राजनैतिक दल, एम स्वतंत्र न्यायपालिका, एम एक लिखित संविधान। तो निम्नलिखित में से कौन सा संसदीय सरकार का एक अनिवार्य घटक है? कि जो संसदीय सरकार की जो सांसद होता है उनका प्रॉपर और उनका मेन इम्पोर्टेंट घटक तो वो है राजनैतिक दल। कि जब कोई सरकार होती है, संसदीय सरकार की कोई भी सरकार है, तो उसका मेन इम्पोर्टेंट घटक तो वो है सबसे पहले तो राजनैतिक पार्टी की। जब कोई पूरा संसद, कि जो हमारा सांसद होता है, हमारी पार्लियामेंट होती है, तो पार्लियामेंट के अंदर की जो मेन पार्टीज होती है, कि जो रूलिंग पार्टी होती है और दो उसके ऑपोजिशन में होती है, तो अलग-अलग पार्टियाज होती है, तभी कोई संसदीय सरकार की रचना होती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो खास अच्छे से आप याद रखिए। तो आज हमने सॉल्व किए ये राजनीतिक दल से जुड़े क्वेश्चंस। अगर इस टाइप के और लेक्चर्स आपको चाहिए तो ज़रूर से कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करिए, मस्ट कमेंट। तो इस टाइप के और लेक्चर्स भी हम आपके लिए, अ, सेट करते रहेंगे। Also join us on a WhatsApp on 9426180836. Amar Rawal sir 9016312020, his personal WhatsApp number. Any query you can also contact him directly. PHARMAROCKS the way of success. Like, share and subscribe our channel. Press on the bell icon to get notification of each and every video. So thank you for watching. Subscribe channel for such more educational videos. So good luck and all the best.